हेलो, मैं Richi Mishra, critical care specialist. I am working in with doctor Sunil in JaipurDoorbeen Hospital. आज के सिनेरियो में जो पेंडेमिक चल रहा है उसमें कोविड के कई तरीके के लोग ट्रीटमेंट अपने सिनेरियो में चला रहे हैं। अभी जो सिनेरियो चल रहा है इसमें कई तरह के फैक्टर होते हैं। कोविड में ब्लड क्लॉटिंग होती है, कंजेशंस होता है, सबके लिए treatment part as the medical guideline और ऑल ओवर आईसीएमआर गाइडलाइन में इक्वल टू है, जिसके कारण ट्रीटमेंट पार्ट सब तरीके का एक चलाया जाता है। करंट सिनेरियो में पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशंस भी कई तरीके के डॉक्यूमेंटेड हैं, जिसमें देखा जाता है कि कई पेशेंट हार्ट अटैक के जाते हैं, जो कि एक नेग्लिजेंसी के लिए भी हो सकता है। इसमें आप सब, आपकी सब लोगों की पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी एंड सबका फैमिली मेम्बर का सपोर्ट, बाकी चीज़ें आपका वर्किंग जो लाइफ है उसमें कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं, जिससे टाइम के साथ ये कोविड का सिनेरियो अपने बॉडी के अंदर निकल पाता है और अपन चीज़ों को ठीक कर पाते हैं। लाइट कोविड के कारण ब्लड क्लॉटिंग बहुत ज़्यादा होती है, जिसके लिए जब आपको कई पेशेंट्स में जिनको ऑक्सीजन डिमांड बढ़ती है उनको हम ब्लड थिनर देके उसको करेक्ट करते हैं, जिससे कि ब्लड थिनर से ब्लड क्लॉटिंग के चांसेस बहुत कम होते हैं। स्टीरॉयड इसलिए दी जाती है क्योंकि लंग्स में कंजेशन होते हैं, फाइब्रोटिक बैंड बनते हैं। फाइब्रोटिक बैंड जब बनते हैं तो it's called viral pneumonia. It's ये हमारी पहले से डॉक्यूमेंटेड स्टडी है कि वायरल निमोनिया का ट्रीटमेंट स्टीरॉयड होता है, जो हम हर पेशेंट्स को देते हैं। लाइक like आप जब इंटरेस्ट इन लंग डिजीज़ के बारे में जब पढ़ेंगे तो उसमें भी यही करंट सिनेरियो है कि उसमें फाइब्रोटिक बैंड बनते हैं। जो पेशेंट ऑक्सीजन का सिटी कराते हैं, हम लोग बहुत हार्श रहते हैं सिटी कराने के लिए, बट सिटी के लिए आपको इतना ज़्यादा हार्श नहीं होना चाहिए, पहले पेशेंट की स्टेटस के अकॉर्डिंग डिसाइड करना चाहिए। सिटी जब कराया जाता है तो उसके अकॉर्डिंग हम ट्रीटमेंट पार्ट तो देते हैं जो है, बट उसमें कई पेशेंट्स को ऑक्सीजन डिमांड बढ़ने के कारण और वर्सन हो सकते हैं। लाइक किसी पेशेंट का सिटी स्कोर 25 में से 15 है, मतलब एक लंग को हम साढ़े बारह देते हैं, साढ़े बारह राइट लंग, साढ़े बारह लेफ्ट लंग। अगर 15 का स्कोर किसी पेशेंट का आता है तो हम उसको कैलकुलेट करते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन कि कितने लंग्स में फाइब्रोटिक बैंड बने हैं, उस फाइब्रोटिक बैंड के अकॉर्डिंग हम ऑक्सीजन उसको देना रहते हैं। आज के करंट स्कोरिंग में हर आदमी को सैचुरेशन 95 98 चाहिए 15 से 20 स्कोर में। This is not possible. High oxygen requirement भी बहुत गंदी होती है पेशेंट के लिए। ऑक्सीजन जितना कम अच्छा है उतना ज़्यादा भी अच्छा बुरा हो, जितना कम बुरा है उतना ज़्यादा भी बुरा होता है।
तो अगर किसी पेशेंट का सिटी स्कोर इन केस 18 आता है, दोनों तरफ आठ आठ लंग का आठ आठ परसेंट का इन्वॉल्वमेंट होता है, नौ नौ परसेंट का इन्वॉल्वमेंट होता है, उस कंडीशन में जब वो लंग्स का इन्वॉल्वमेंट देखा जाता है तो उसके अकॉर्डिंग हम डॉक्टर्स फील्ड में ऑक्सीजनेशन को टारगेट कर, करते हैं। लाइक 18, 17 जो स्कोर है उसमें 85 टू 88 सैचुरेशन अगर हम मेंटेन करते हैं with oxygen support, without oxygen support, then we are happy for this. Because लोग सोचते हैं कि यार 88 आ रहा है, 85 आ रहा है कि मुझे ऑक्सीजन चाहिए, बट ऐसा नहीं होता है। ऐसा टाइम के साथ पेशेंट की रेस्पिरेटरी रेट देखी जाती है कि उसमें टारगेट उसको ऑक्सीजन डिमांड कितनी है, कितना पेशेंट अपने अफर्ट कर पा रहा है, खुद रेस्पिरेशन लेने में कितना कंफर्टेबल है। इस चीज़ को हम टारगेट करते हैं इन करंट सिनेरियो में। सेकंड थिंग, ये सब बातें अपने कोविड की है कि कोविड में कैसे क्या करते हैं, क्या करते हैं। पोस्ट कोविड के लिए आपको मैं सजेशन कुछ देना चाहता हूँ। जब आप कोविड के रिप्लेसमेंट चालू होते हैं, कोविड की चीज़ें ठीक होने लगती है, आपकी वीकनेस बहुत ज़्यादा होती है। वीकनेस जब ज़्यादा होती है उसका रीज़न है कोविड अपनी बॉडी के मल्टीविटामिन और जो भी चीज़ें हैं उनको विटामिन की डिफिशियंसी करता है, इसके कारण बॉडी में बहुत ज़्यादा वीकनेस आती है। तो अपन को हाई प्रोटीन डाइट लेना चाहिए, ज़्यादा एक्सर्शन नहीं करना है। टाइम के साथ जैसे जैसे अपन को नॉर्मल फिजियोथेरेपी आप घर पे कर सकते हो, आप स्टीम ले सकते हो। बाकी चीज़ें आप अगर रनिंग रोड में हो तो नॉर्मल आप जैसे पाँच किलोमीटर पर डे कहीं घूमते हो तो उसको वापस पाँच किलोमीटर से स्टार्ट नहीं करना है आपको, आपको सिर्फ नॉर्मल लेवल से चल के धीरे धीरे टाइम के साथ बढ़ना है। आपके लंग्स का इन्वॉल्वमेंट है ये आप मत भूलिए। लंग्स का इन्वॉल्वमेंट मतलब आपकी बॉडी की ऑक्सीजनेशन बनाने की क्षमता उस लंग्स में ही होती है। अगर आप उसको इस तरीके की पेशेंट्स इस तरीके के साथ इरिटेशन करते हो तो वो अपने लिए हार्मफुल होता है। अपन को उल्टा सोना है, ट्राई करिए, जितना ज़्यादा उल्टा सोएंगे अपना इंप्रूवमेंट होगा। अपने लंग्स बैक साइड में होते हैं, जैसे कोई भी पेशेंट अगर उल्टा सोता है तो उसको ओपन एयर वेंटिलेशन लंग्स को प्रॉपर मिल पाता है। अगर अपन सीधा सोते हैं तो लंग्स अपने बिल्कुल बैक साइड से दब जाते हैं, जिससे कि कारण उसको ओपन एयर वेंटिलेशन नहीं मिल पाता है, तो लंग्स अपने ऑक्सीजनेशन बनाने में डिफ़िकल्ट रहता है। तो always try to sleep prone position या लेटरल पोजीशन। नॉर्मल खाने पीने में आप एसी कूलर में आपको यूज़ नहीं करना है, फ्रिज की चीज़ें आपको यूज़ नहीं करनी है। अपने ध्यान प्लस फैमिली की पॉजिटिवनेस, फैमिली का सपोर्ट्स आपको बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा नहीं है, करंट सिनेरियो में हमने कई केसेस देखे हैं कि फैमिली सपोर्ट्स बहुत ज़्यादा रहा है और पेशेंट की पॉजिटिविटी ने पॉजिटिविटी के बाद काफ़ी अच्छी रिकवरी पॉसिबल हुई है।
कोविड में पॉजिटिविटीनेस बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस पॉजिटिविटीनेस के कारण जिसके लोगों में कई बार नेगेटिविटी भी देखनी पड़ती है, नेगेटिव के कारण कॉम्प्लिकेशन भी झेलने पड़ते हैं, क्योंकि लोग नेगेटिविटी लेने के बाद अफर्ट नहीं कर पाते हैं। अगर कोई पेशेंट या कोई पोस्ट कोविड बाद अगर वो अपनी पॉजिटिविटी रखता है तो वो किसी भी सिनेरियो से लड़ने की ताकत रख सकता है। ये ताकत ही अपने आप में एक इतनी ऐसी चीज़ होती है कि किसी भी बीमारी से लड़ सकती है। आप ऐसा मत सोचिए कि मैं डायबिटिक हूँ, मेरे ये बीमारी है, मेरे वो बीमारी है, मैं इतना बीमार, ये कभी नहीं सोचना है। आपको always think I can fight with this pandemic situation. ये आपकी पॉजिटिविटीनेस आपकी फैमिली को भी बहुत पॉजिटिविटी देगी। इसके लिए आपकी फैमिली का बाउंड होना चाहिए, फैमिली सपोर्ट रहता है, वो सब चीज़ें एक बहुत अच्छे सिनेरियो में आपको फ़ायदा पहुंचाती है। खाने के लिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, खटाई की चीज़ें थोड़ा सा अवॉइड करिए। छाछ, दही, फ्रिज के जो चीज़ें होते हैं इनको आप अवॉइड करिए। गर्म चीज़ें खाइए, आप लेमन टी पीजिए। तो ये जो चीज़ें हैं बहुत अच्छी रहती है कोविड के लिए। तो आपको अपनी पॉजिटिविटी प्लस बाकी चीज़ों का अपना खुद का ध्यान रखना पड़ता है और कोई भी चीज़ें एग्रेसिव मोड में नहीं करनी है पोस्ट कोविड। जैसे आपने लास्ट पंद्रह दिन कोविड में निकाले हैं, उसके फिफ्टी परसेंट आपको नेक्स्ट कोविड के निकालने हैं। आप ये मत सोचिए आप नेगेटिव आ गए हैं तो आप बिल्कुल ठीक हैं। ये सब टाइम के साथ इम्प्रूवमेंट आता है। जैसे जैसे इम्प्रूवमेंट आएगा आपको आपकी बॉडी अपने आप दिखाने लग जाएगी कि अब मैं वीकनेस से रिकवर हुआ हूँ, अब मुझे सांस में दिक्कत नहीं आ रही है, अब मैं दस फ्लोर चढ़ रहा हूँ, पाँच फ्लोर चढ़ रहा हूँ तो मुझे सांस में दिक्कत नहीं आ रही है। ये सब टाइम के साथ आता है। तो मेरी रिक्वेस्ट है आप और आपकी फैमिली मेम्बर इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए और प्लीज़ मास्क यूज़ कीजिए। फैमिली वाले हर जगह जाते हैं, मास्क यूज़ नहीं कर पाते हैं, ये मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है। आपका मास्क लगाना आपकी फैमिली के लिए, आपके बच्चों के लिए, आपके सारे रिलेटिव्स के लिए और आपके फ्रेंड्स के लिए एक बहुत अच्छा सिनेरियो है। हम अभी सेकंड दौर ऑफ कोविड से निकल रहे हैं। मैं चाहता हूं अगर अगला ऐसा सेशन वापस अपने पास, भगवान करे ऐसा ना झेलना पड़े, अगर आता है और हम अपने मास्क को अपनी लाइफलाइन बनाते हैं तो हम सबसे ज़्यादा रिकवरी फेज़ में रहेंगे इन दिस वर्ल्ड में। तो ये मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, please use mask and use sanitize regularly and stay healthy, happy life. God bless you all.